व्लकम दोस्तों अगर को यह ब्रैंड है च्छा कर लिसे लेकिन अगर कोई अच्छा कर रहा है तो में अच्छा कर रहा है यह अगर क्याय से बोगी श्ययर होना चाहिए मेरे साथ को ऐसा ही हुआ मैं अससे ।देशाल पहले एक्टम बर्क फैन ख्रीदा था। जो लोग देख रहे हैं, बहुत से लोग को मालूम होगा, Atomberg का जो फैन है, बहुत होड़ा एनर्जी एफिशेंट है, और दूसरे सिलिंग फैन से बहुत होड़ा प्राइसी भी है, उस टाइम पर जो इलेक्ट्री सिटी है, बहुत होग होगा था, बहुत हीच रिखिता हैं बिल्ग्वाट्री आपकटाह昨 guess? एक है मेरे सेलिंग फैन का स्विच जो कि मैंने बताया एक अटम बर का रेनेसर फ्लस फैन था और मेरा एक एक उप्यस का स्विच ऑन था जो कि मेरे लैप्टॉक के साथ कनेक्ट रेट रहता है तो बिजली कर रहा है हलका मतलब आधी तुपान जैसा चल रहा है तो और चारो तरफ अनतr generates a fewशें पे क्या हुआ इक बहुत जोडार बिजली करका एंड मतलब ना जोड़ दाताथ था कि मतलब लग रहा है कि भूप्प हो गया नीचे मत्च वह रहा है नीचे से बूपार रहे बर्द उस टाइंक ब्रतार के मेरा बदढ जो है इलेक्टी जोड़ा थिक लेकिन UPS का जो मतलब electricity के साथ जो connection है बो switch on था तो मेरे UPS से मतलब दोनों तरफ ऐसे spark मिकला मतलब spark बहुत दूर तक गया मतलब मैं समझ गया कि बहुत जोर का जटका लगा है तो laptop तो कुछ damage नहीं हुआ क्योंकि laptop का जो connection है मैं खोल दिया था बट यूप्यस कनेक्टेड था तो सबकुछ बंद करने का एंड जो नेक्स्ट हुआ नेक्स्ट जभी electricity आया उसके बाद में मतलब जूसरे रूम पे गया देखा फैन नहीं चल रहा है एंड इतना जोर का बिजली करका था मतलब damage होने का चांस मेक्सिमम रहता है तो एक्सटेंड बग फैन में जब खरीदा था ना तभी कंपनी के तरफ से दो साल का वारेंटी दिया गया था एक साल का एक्सटेंड ड़ारेंटी अगरा प्रोड़कों रेइस्टर कर लेते हो तो मैंने दोनों कर लिया था मैंने पूराना चेक कि किया कि हां मेरा एक्सटेंड भी है तो मैंने तुरंद अटमबर्ग से कॉंटेक किया अटमबर्ग को मैंने फोन लगाया कि मेरा ये इशू है तो अटमबर्ग में मुझे एक केस आईडी दे दिया एंड उसके बाद इमेल भी आ गया कि 1448 आवर्स आपके घर पर टेक्निश आजाएगा लेकिन में थोड़ा डाउटमेंट था बिकॉस में अभी इस एरिया में रहता हूं दिस इस अ विलेज दिस नॉट अ सिटी वेस बेंगल का एक विलेज बोल सकते हैं निया टू नेशनल पार्क तो मुझे थोड़ा डाउट था कि मतलब कोई आके कैसे हैं आप में शायद आ जाओंगा करके तो टेक्निशन थोड़ा लेट आये लेकिन आके उसको उनको शायद मेरे खियाल से साथ से दस मिनिट लगे होंगे एक पार्ट बस चेंज किया मेरा फैन एकदम सही हो गया और अभी मेरा फैन एकदम सही चलता है दोस्तों मैंने जबी कॉम्प अब् lonos और यहां पर मैं उफिस बगरा मतलब शुन नहीं था अद दोस्तों यह जो डिस्ट्रिक्त का कैपीटल भी यहां से कम से कम meant वही मोई 40 kilometr दूर लो सो डिस्ट्रिक कैपीटल भी उत्ना दूर है मुरे जब थोड़ा दौन था कियां पर कैसे रिपार से कोई आके र मैं सब्सक्रावारे करने मिला लेकिन पास कर आपका जो ुदस कवाने काला कर लिए लेकिन जो कासी kवकल चला यह लिए मेरे मेरे पास . वह हिवाने पास वहcle उसलों मेरे फाद के आप partner Chanel's के आप तो वो डॉकुमेंट के साथ में लॉकर के अंदर चला गया और मेरे फ़ादर अभी मतलब इस विलेज में है नहीं वो कहीं पर दूर गय हुए थे तो उस ताइम पर पॉसिबल नहीं था कि उनको में बिल दिखा दो सो मैंने यह बोला कि मैं ढून रहा हो करके तो यहां पर आने के बाद भी मतलब उन्होंने बोला कि आपके जो सारे दोकुमेंट्स है वारेंटी गाइड बेगरा वह सब निकालो वारेंटी गार तो लोकर के अंदर है लेकिन मेरे पास एमाजॉन का बिल था तो मैं एमाजॉन का बिल उनको शो कर दिया और उससे मेरा जो प्राब्लेम था वो सॉल्व हो गया मैंने उनसे और थोड़े डिसक तो एमाजॉन का जो जेनरेट बिल है सो बुई पक्का चीज है क्योंकि एमाजॉन में कोई ऐसा बॉक्स उपिन करके वारेंटी कार्ड में उसका स्टैंब मार्क ऐसे नहीं भेजेगा तो वह खाली रहता है तो जो काम है मेरा एमाजॉन का बिल से चल गया दोस्तों बस एह एक्सपिरिंस शेयर करना था कि मेरा जो एमाजॉन का फैन है रिमोट एंडिया में रहने के बावाजूद अटम बर्ण ने मुझे सर्विस दिया और जो सर्विस परसें ते ही वस ऑसो गूट ही नेवर आस्ट मी फॉर एनी काइंड आप मनी सो बस मैंने उनको बिल दिखाय और उन्होंने मेरा फैन एक कॉंपोनेंट था उपर आता है उसको चेंज कर दिया मतलब पुराना खराब बाला बो लेके गए नया बाला वो उपर मतलब फैन में डाल के गए बस एही जो चीज़े ही हुआ है सो इस रिमोट एरिया में भी अगर अगर अटम बर्ग सर्विस यह तो मतलब थोड़ी बचाने के लिए फैन में रिमोट है रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं बार बार उठने का ज़रूरत नहीं है फैन आटमेटिक जभी सूबह हो जाता है मतलब आप स्लीप मोन में लगा दो तो आटमेटिक फैन का स्पीड कम होते रहता है जब मतलब रा हुआ था कि मैंने क्या यह ले लिया अभी इसको यह कंप्लेंट तो करूंगा लेकिन शाहिद क्या पाता मतलब सही हो नहीं हो मुझे शाहिद निया फैन लेना पर है मतलब में थोड़ा मतलब कंफ्यूस था लेकिन एटम बर्क में जो सर्विस दिया हैट्स आपके शेर करन अगर कोई खड़ा में अच्छा अच्छा था नहीं समझते हैं तो क्या होता है दोस्तों जो ब्रैंड मालो मतलब नीचे से उपर जा रहा है अच्छा कर रहा है लेकिन उसको वाड़ जो है वो गर नहीं मिल पाता है ना तो मैं सोस्ता हूं उसका रीच पुछ हट तक तक त है और बाद में जो बैंट से भैनिश हो जाते हैं हम लोग बोलते हैं कि अच्छा नहीं है सब जितने सारे में अवेलेबल है वह सब खरब है सो जो अच्छा कर रहे हैं उसको बड़ा बात हो तो तभी तो मार्केट में अच्छे बैंड बने रहेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे ने वीडियो आने बाद हैं